studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता होगा, पीएम मोदी पिछले 4-5 दिनों से फॉरेन विजिट पर गए हुए थे। एक तो 22, 23, 24 अगस्त को ब्रिक्स का समिट था, उसके बाद कल जो है पीएम मोदी ग्रीस के अंदर थे और आज जैसे ही वो लैंड किए भारत में, सबसे पहले वो बेंगलुरु के isro में गए और वहां पर जो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने chandrayaan3 को सफल बनाया है उनको कॉन्ग्रेचुलेट किया। लेकिन इसके अंदर उन्होंने कई बड़े अनाउंसमेंट किए गए जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। सबसे पहला बार उनका द्वारा बोला गया कि 23 ऑफ अगस्त को national space day के तौर पर सेलिब्रेट किया जाएगा हर साल। और इसके अलावा यहां पर Tiranga Point, Shiv Shakti point, ये सारी चीजों का नामकरण भी चांद के ऊपर कर दिया गया है। तो इसके डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली है क्या, क्यों किया गया, इसके पीछे का बैकग्राउंड क्या है। वुमेन को लेकर काफी चर्चा हो रही है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखना है आप सभी को, अगर आप upsc 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और एक ऐसा बैच चाहते थे जिसके अंदर प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी आपको कराई जाए, तो हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है। 3 लाइव बैच ये स्टार्ट हो चुका है, pure English, pure Hindi, English batch. अभी भी आपके पास समय है इसको अवेल करने का। यहां पर यूज करना है कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं वो आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए यहां पर पीएम मोदी ने आज सुबह सुबह अनाउंस किया कि 23 ऑफ अगस्त को जब हमारा chandrayaan3 का लैंडर लैंड किया था मून पर, उसको हम हर साल national space day के तौर पर मनाएंगे। अभी तक भारत में हम national space day नहीं मनाते थे, अलग-अलग दिन थे। अब उसके क्या होता है कि समय-समय पर कई कारण होते हैं, कोई फेमस साइंटिस्ट हो गए तो उनके नाम पर साइंस डे रख दिया गया, अलग-अलग चीजें आपको देखने को मिलती हैं। लेकिन स्पेस डे एक कहीं ना कहीं आप कह सकते हो ये भारत के अंदर जो किया गया एक अच्छी चीज है, क्योंकि होता क्या है ना, इससे हर साल क्या है कि जो यूथ है, जो लोग हैं, वो काफी इंस्पायर होते हैं। देखिए आप खुद देखिए ना कि अलग-अलग जो दिन है जो हर साल सेलिब्रेट किया जाता है उसको हम याद करते हैं, उसके बारे में पढ़ते हैं, तो कहीं ना कहीं chandrayaan3 की जो सफलता है उसको आगे आने वाली पीढ़ी पढ़ेगी। मतलब कि ये हमेशा के लिए दर्ज कर दिया गया है इतिहास में, अब इसको कोई भूल नहीं सकता। और यहीं से प्रेरणा लेते हुए काफी सारी चीजें आगे आने वाले वर्षों में आपको देखने को मिलेगी। मैं आपको बता दूं यहां पर, अ, जो पीएम मोदी हैं, जैसे उन्होंने लैंड किया, यहां पर उन्होंने ट्वीट भी किया कि landed in Bengaluru, looking forward to interacting with our exceptional ISRO scientist who have made India proud with the success of chandrayaan3। और वो isro का यहां पर आपको पता होगा कि जो कॉम्प्लेक्स है that is telemetry tracking and command network mission control complex, यहां से जहां से आपने देखा होगा टीवी पर लाइव जो है जिस तरह से दिखाया जा रहा था पूरा chandrayaan3 का, वहीं पर वो वहां पर गए और सभी साइंटिस्ट से मुलाकात की। और साथ ही साथ उन्होंने इस चीज को एक्सप्लेन भी किया कि आखिरकार 23 अगस्त को हम क्यों ये स्पेस डे के तौर पर हम रख रहे हैं। देखिए उन्होंने कहा कि आज के एरा में जो कंट्री है वो तेजी से field of science and technology की तरफ आगे बढ़ रहा है और दुनिया के अंदर जो भी देश यहां पर इसकी तरफ काम करेगा वो इतिहास रचेगा। और इसीलिए उन्होंने कहा कि हम अपने यंगर जनरेशन को एनकरेज करने के लिए कि वो और ज्यादा science and technology and space के फील्ड में आए, इसकी वजह से हम ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त को national space day के तौर पर मनाएंगे। यहां पर isro साइंटिस्ट से बातचीत करते समय, उनको एड्रेस करते समय जो पूरा क्रेडिट है उन्होंने एंटायर जनरेशन को दिया। जिस तरीके से आज के डेट में उन्होंने काम किया है साइंटिस्ट ने, उन्होंने आज के यूथ में एक बहुत बड़ी छाप छोड़ी है। मतलब जो भी हुआ था ना ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त को, ये कोई छोटा मोटा उपलब्धि नहीं है, ये आगे आने वाले वर्षों में एक गेम चेंजर की तरह काम करेगा। और इसके साथ साथ यहां पर पीएम मोदी ने कहा कि आपने तो मेक इन इंडिया का जो काम है वो चांद पर कर दिया है। मतलब जो सरकार है वो अपना काम धरती पर कर रही है, भारत में कर रही है, लेकिन आपने तो ये काम चांद पर करके दिखा दिया, ये भी यहां पर उनके द्वारा बोला गया है। अब हम आते हैं Shiv Shakti पॉइंट क्या है। बेसिकली पीएम मोदी ने मेंशन किया कि chandrayaan3 का जो लैंडर है, जहां पर वो लैंड किया है, या आप देख सकते हो हम साउथ पोल पर गए थे, साउथ पोल के नजदीक गए थे आप कह सकते हैं। तो chandrayaan3 का जो लैंडर साइट था, जहां पर वो लैंडर लैंड किया, उसी पर्टिकुलर पॉइंट को यहां पर पीएम मोदी ने कहा कि हम इसको Shiv Shakti पॉइंट का नाम दे रहे हैं। अब Shiv Shakti का क्यों दे रहे हैं? क्योंकि उन्होंने एक तरह से वुमेन साइंटिस्ट का जो रोल है chandrayaan3 के अंदर उसको काफी प्रेस किया है। उन्होंने कहा है कि जो आगे आने वाली जनरेशन है अगेन वो इस चीज से काफी इंस्पायर होगी कि कैसे हमें लोगों के भलाई के लिए साइंस का इस्तेमाल करना है, because the welfare of the people is our supreme commitment. और इसी को लेकर मैं आपको बताना चाहता हूं कि वुमेन साइंटिस्ट का जो रोल है स्पेशली इस बार chandrayaan3 में, वो काफी ज्यादा आपको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो आपने देखा होगा कि जब ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त को chandrayaan3 का लैंडर लैंड किया, उसके बाद स्टेज पर आपने देखा के सिवान जी थे, सॉरी जो isro के चेयरमैन है अभी प्रेजेंट के सोमनाथ जी वो थे, और भी कई सारे साइंटिस्ट थे, लेकिन उसमें से एक महिला थी, that is K Kalpana. She is the associate project director of chandrayaan3। तो आपने तो स्टेज पर सिर्फ एक महिला को देखा था, के कल्पना को, लेकिन इसके अलावा यहां पर बताया जा रहा है कि 100 से ज्यादा महिलाएं डायरेक्टली और इनडायरेक्ट तरीके से जो उनका सिग्निफिकेंट रोल रहा है विक्रम की सॉफ्ट लैंडिंग कराने में, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चंद्रयान 2 के प्रोजेक्ट डायरेक्टर एक और हैं, that is M Vanitha, उन्होंने भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। रितु खन, खंदी कदीडाल, सॉरी कदीडाल, रितु कदीडाल, वो पिछले वाले चंद्रयान 2 के प्रोजेक्ट में यहां पर डायरेक्टर थी, मिशन डायरेक्टर थी, उनको भी पार्टिसिपेट कराया गया था chandrayaan3 में, ताकि अगेन यहां पर कोई भी भूल चूक ना हो सके। और इसीलिए बताया जा रहा है कि वैसे तो हर मिशन में, isro के हर मिशन में वुमेन का रोल रहता है, लेकिन स्पेशली chandrayaan3 में 100 से ज्यादा महिलाओं ने यहां पर जो पूरा मिशन का कॉन्सेप्चुअलाइजेशन है, डिजाइनिंग है, टेस्टिंग है, एग्जीक्यूशन हो गया पूरा मिशन का, उसमें उन्होंने रोल प्ले किया। इनफैक्ट मैं आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं isro के कल्चर के बारे में। एक्चुअली क्या है कि जो सोमनाथ जी है उन्होंने इसके बारे में बताया कि isro के अंदर कल्चर ऐसा है ना कि हम हायरार्की को नहीं देखते, क्योंकि आप समझिए यहां पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात हो रही है। हो सकता है कि आपसे नीचे का जो व्यक्ति है पद में, उसके पास कुछ अचानक से कोई आइडिया आ जाए, कोई यहां पर नॉलेज आ जाए, कुछ समझ में आ जाए, तो वो डायरेक्टली चीजों को एग्जीक्यूट करा सकता है, बोल सकता है। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर कोई टेक्निकल आर्ग्यूमेंट है किसी चीज में तो उसके डिटेल डिस्कशन के लिए भले ही आप isro में कितने भी छोटे पद पर हो, आपने जस्ट ज्वाइन किया हो, लेकिन अचानक से अगर आपके मन में कोई एक टेक्निकल आर्ग्यूमेंट आता है कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए, तो आप अपनी बात को रख सकते हो और उसको लेकर पूरी चर्चा होती है। तो ये जो चीज है ना isro कल्चर, इसी को उन्होंने बताया कि बहुत ही अच्छा है। No member including the leader, चाहे वो चेयरमैन ही क्यों ना हो, he is not greater than the team. जो टीम है पूरी isro की वो बहुत ज्यादा बड़ी है। फिर इसके अलावा Shiv Shakti पॉइंट तो हमने समझ लिया, जो chandrayaan3 का लैंडर लैंड किया था उसको Shiv Shakti बोला जाएगा। लेकिन Tiranga Point क्या है? देखो Tiranga Point यहां पर पीएम मोदी ने कहा कि पिछला वाला जो लैंडर था जो सही से लैंड नहीं हो पाया था, लेकिन वो क्रैश हो गया था, लेकिन उसके बावजूद भी हम उस पर्टिकुलर पॉइंट को कहेंगे Tiranga Point. देखिए इसको भी पीएम मोदी ने एक्सप्लेन किया कि हम चाहते थे कि उस पॉइंट को नामकरण किया जाए, लेकिन chandrayaan3 के सक्सेसफुल होने के बाद हम उसको नाम दे रहे हैं। बेसिकली उनका यह कहना था कि ये जो स्पॉट है जहां पर पिछले चंद्रयान 2 में लैंडर क्रैश हुआ था, वो एक प्रकार से याद दिलाएगा कि failure is nothing but a stepping stone to success. मतलब कि चंद्रयान 2 में भले ही हमें उतनी सफलता ना मिली हो, लेकिन कहीं ना कहीं वो सक्सेस की तरफ, सफलता की तरफ एक सीढ़ी होती है, क्योंकि अगर आप फेल होते ही नहीं तो आप chandrayaan3 कैसे कर पाते। आप बाकी, आप बाकी देशों को देखो ना, दुनिया भर में भारत सिर्फ चौथा देश बना है जिसने सॉफ्ट लैंडिंग चांद पर कराई है, और कोई भी देश आज तक नहीं है जो साउथ पोल पर लैंड कराया हो। भारत पहला देश बना है। तो अगर हम ये ट्राई नहीं करते चंद्रयान 2, तो chandrayaan3 तो कभी आता ही नहीं। तो इसी की वजह से उन्होंने कहा कि हमें इसको भी याद रखना चाहिए और ये वाले पॉइंट को बोला जाएगा Tiranga Point. तो I hope आपको दोनों समझ में आ गया होगा। लेकिन इसके साथ साथ अब मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं। देखिए पीएम मोदी ने यहां पर मेक इन इंडिया की बात कही थी कि chandrayaan3 कहीं ना कहीं एक मेक इन इंडिया का एक बहुत बड़ा उदाहरण है। तो मैं आपको बता दूं, पिछले कुछ समय से सरकार ने यहां पर आपने देखा होगा स्पेस सेक्टर में कई सारे रिफॉर्म किए हैं। जैसे कि यहां पर प्राइवेट जो इन्वेस्टमेंट होता है, जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट होता है, उसको यहां पर अलाउ कर दिया है, ताकि यहां पर जो हमारा शेयर है ग्लोबल लॉन्च मार्केट में उसको 5 गुना ज्यादा बढ़ाया जा सके। मतलब कि बोला यह जा रहा था कि अगर chandrayaan3 सक्सेसफुल हो जाएगा तो यह भारत के स्पेस सेक्टर के लिए बहुत ज्यादा लाभदायक होगा, क्योंकि हमारी जो रेपुटेशन है ना कि कॉस्ट कॉम्पिटिटिव इंजीनियरिंग हम करते हैं। जैसे आपने देखा कि चंद्रयान 2 जो है वो काफी ज्यादा सस्ता था, फिर chandrayaan3 उससे भी सस्ता बनाया गया। chandrayaan3 की कॉस्ट कितनी है? सिर्फ 75 मिलियन डॉलर। कई सारी मूवीज से यहां पर आपको सस्ता मिलेगा। वहीं अगर आप कंपेयर करो जो नासा है वो अगर आपको पता होगा आर्टेमिस मिशन भेजने वाला है 2025 में, उसकी कीमत पता है कितनी है? 93 बिलियन डॉलर, मतलब कहां ये 75 बिलियन डॉलर और कहां ये 90। हाँ, भले आप कह सकते हो कि आर्टेमिस में ह्यूमन को भेजा जाएगा, लेकिन ओवरऑल भी अगर आप देखोगे, अगर chandrayaan3 जैसा मिशन अगर नासा भेजता तो उसको, उसकी कॉस्ट कम से कम 6 से 7 बिलियन डॉलर आती, लेकिन भारत ने इसको बहुत कम कॉस्ट में करके दिखाया। तो इसका फायदा कहने का मतलब यह है कि ये आगे आने वाले वर्षों में आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि मैं भारत के स्पेस सेक्टर की अगर बात करता हूं तो यहां पर बता दूं कि भारत का जो करंट स्पेस मार्केट है वो है 8 बिलियन डॉलर का, सिर्फ 8 बिलियन, बिलियन डॉलर। क्यों? क्योंकि अगर आप दुनिया का देखोगे ना स्पेस सेक्टर मार्केट, वो 500 बिलियन डॉलर से भी ज्यादा का है। सोच के देखिए, 500 बिलियन डॉलर से भी ज्यादा का, मतलब कि अभी तो हमारा हिस्सा बहुत कम है, हमें इसको तेजी से आगे बढ़ाना है। यहां पर हम लगभग 4% की ग्रोथ कर रहे हैं स्पेस सेक्टर के अंदर, और ग्लोबली अगर आप देखोगे तो 2% की ग्रोथ हो रही है, लेकिन हम इसको तेजी से कर सकते हैं क्योंकि अब हमारा chandrayaan3 सक्सेसफुल हो गया है। बताया जा रहा था कि 2040 में भारत का जो, अ, ओवरऑल स्पेस मार्केट है वो 40 बिलियन डॉलर का होगा, अभी जो करंट ग्रोथ अगर आप देखोगे। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया chandrayaan3 का जो सक्सेस हुआ है उसकी वजह से 40 बिलियन डॉलर तो आप कह सकते हो हम 2000 शायद 2030 तक ही पहुंच जाएं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं होगी क्योंकि काफी तेजी अगेन ग्रोथ हो रहा है। मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, chandrayaan3 का जो लैंडर है वो अभी लैंड भी नहीं किया था और एक हफ्ते के अंदर जो स्पेस सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनीज हैं, लगभग 13 कंपनीज, उनकी वैल्यूएशन 2.5 बिलियन डॉलर बढ़ गई थी। जैसे कि पीटीसी इंडस्ट्रीज हो गया, एक हफ्ते में 45% ये बढ़ा था। अ, इसके अलावा एल एंड टी हो गया, इस तरह की बहुत सारी कंपनीज, अ, अ, भेल हो गया, लिंड इंडिया है, जेन टेक्नोलॉजीज हैं, जो स्पेस सेक्टर के अंदर कंट्रीब्यूशन किया है, जिन्होंने chandrayaan3 के अंदर कंट्रीब्यूशन किया है, इनका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। तो इनकी वैल्यूएशन बढ़ेगी, ये लोग एक्सपोर्ट भी कर पाएंगे अपने सामानों को। तो ये एक बड़ा अचीवमेंट है। अगेन आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा इसके बारे में जो भी कुछ हुआ है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो how many times has man been to the moon? देखिए मैं टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स की बात नहीं कर रहा हूं, मतलब कितनी बार वो सक्सेसफुल मिशन भेजा गया जिसमें, अ, अ, पर्सन को भेजा गया, ह्यूमन बीइंग को भेजा गया है मून पर, ठीक है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता होगा, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, upsc की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. चाहे आप कोई भी, अ, बैच लेना चाहते हो, कोर्सेज लेना चाहते हैं studyiq पर। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।